मेरो अवध धाम ब्रह्मांड मुकुट मणि मंगलकारी है। मेरो अवध धाम ब्रह्मांड मुकुट मणि मंगलकारी है। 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 मेरो अवध धाम ब्रह्मांड मुकुट मणि मंगलकारी है। मेरो अवध धाम।
सभी को जय श्री राम, जय श्री मन्ना नारायण। और न्यू ब्लॉग के साथ फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल Arjun Singh Chauhan पे। इस वीडियो में मैं आपको श्री राम जन्मभूमि के बगल में द्रविड़ शैली में बनकर तैयार भव्य और अलौकिक श्री रामलला सदन देवस्थान अयोध्या रामकोट में जो है वही मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। दोस्तों ये रामलला देव सदन देवस्थान का मुख्य गेट हुआ। एक जून दो हज़ार बाईस को माननीय श्री उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री आदित्य योगी आदित्यनाथ जी ने इस मंदिर का उद्घाटन किया था। ये रामकोट में पड़ता, उसका मैं मेन गेट दिखा रहा हूँ, ये बाहर का व्यू है। दोस्तों जैसे ही आप मंदिर में घुसिएगा ऊपर से आपको ये दिख रहे पूरा द्रविड़ दक्षिण भारत का ये पहला मंदिर अयोध्या में आपको दिखाई देगा। बहुत ही भव्य मंदिर है। दोस्तों ये तीन साल में बनकर तैयार भव्य देवस्थान मंदिर दक्षिणात्य शैली में रामलला देवस्थान मंदिर का निर्माण दक्षिण भारतीय कुशल कारीगरों ने तीन साल में किया है। द्रविड़ शैली पर आधारित इस मंदिर में श्री राम, सीता, भरत, हनुमान, शत्रुघ्न की प्रतिमाएं को स्थापित किया गया है। तमिलनाडु के महाबलीपुरम के पत्थरों से भगवान के दिव्य प्रतिमा मंगाई गई थी, जिसे मंदिर के गर्भगृह में स्थापित किया जाएगा। मंदिर के गर्भगृह में अर्धदंड मंडप, पूर्ण मंडप, गोपुरम, गरुड़ स्तंभ एवं बलिपीठ के रूप में सात प्रखंड स्थापित किया गया है। मंदिर में दो सिंह द्वार बनाए गए। द्रविड़ शैली में बने दोनों सिंह द्वार द्वारा भगवान के चौबीस अवतारों देवी देवताओं की प्रतिमा स्थापित किए गए हैं। इस द्वार को राजगोपुरम भी कहा जाता है। मंदिर में भगवान के इकतीस मई से चार जून तक प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन किया जाएगा। मुख्यमंत्री प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होंगे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अयोध्या एक जून दो हज़ार बाईस को इस मंदिर का उद्घाटन किया था। महोत्सव को लेकर काफी तैयारी चल रही थी। मंदिर का निर्माण श्री राम कथा के मर्मज्ञ जगत गुरु डॉक्टर राघवाचार्य ने करा। उन्होंने बताया कि मंदिर श्री रामलला के असीम कृपा से अत्यंत प्राचीन श्री राम देवस्थान के जीर्णोद्धार करके दक्षिणा शैली पर।
बोलिए नारायण भगवान।
दोस्तों इस प्राण प्रतिष्ठान को देखने के लिए देश के अलग अलग कोने से यहाँ पे महाराज जी के जितने भी शिष्य हैं वो सब आए थे। हम लोग आज समस्तीपुर बिहार से इस मंदिर का प्राण प्रतिष्ठान देखने के लिए आए थे। मेरे साथ शुक्ला परिवार जो लखनऊ से, जयपुर के भी भैया लोग बहुत मिले थे, दिल्ली, बॉम्बे, और ये मेरे माता श्री, भैया, भाभी सब लोग इस मंदिर प्राण प्रतिष्ठान में हम लोग देखने के लिए आए हैं। इकतीस मई दो हज़ार बाईस से एक चार जून तक प्राण प्रतिष्ठान चला था।
दोस्तों अयोध्या में जो जो द्रविड़ शैली का पहली बार मंदिर बना था, बहुत ही भव्य, देश के हर कोने से लोग आए थे देखने के लिए। सामने देख रहे हैं जो मंडप गाड़ के प्राण प्रतिष्ठान चले, ये हमारे जगत गुरु राघवाचार्य जी के गुरु जी हुए, उनसे सब आशीर्वाद ले रहे हैं और गुरु जी सबको आशीर्वाद दे रहे हैं। मैं समस्तीपुर बिहार से आया था, मेरे साथ बहन भी कुछ मिली थी जो जान पहचान के महाराज जी का शिष्य है, जयपुर से आई थी। शुक्ला परिवार लखनऊ से, मुजफ्फरपुर बिहार, मध्य प्रदेश, दिल्ली, हर कोने से सब। दोस्तों इस मंदिर को देखने के लिए इतना काफ़ी ज़्यादा भीड़ था, शाम में कितना भव्य नज़ारा लग रहा है देख रहे हैं। और मंडप ये पाँच दिन का प्राण प्रतिष्ठान चला था, देश के हर कोने से हजारों भक्तगण श्रद्धालु महाराज जी के आए थे, हम लोग भी आए थे देखने के लिए। और देख रहे ये रामकोट में पड़ता है, राम जन्मभूमि के जस्ट बगल में। और जो पुराने ज़माने में धुन प्राण प्रतिष्ठान होता था, सब कुछ दक्षिण भारत से पंडित लोग, पुजारी लोग सबको आए थे। मेरे पीछे देख रहे बहुत ही भव्य नज़ारा, पूरा वीडियो बिना स्किप किए हुए देख रहे, बहुत ही आपको मैंने कवर किया है, बहुत ही ज़बरदस्त आपको लगेगा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय स्वाहा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
वासुदेवाय स्वाहा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
ओम देवाय स्वाहा।
भगवते वासुदेवाय स्वाहा।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
दोस्तों इस दक्षिण भारत शैली में जो मंदिर बना इसको देखने के लिए काफ़ी दूर दूर से लोग आए थे अयोध्या और देश के हर कोने से। बाहर से कैसा दिख रहा रात का, और इसी के तीन सौ मीटर की दूरी पे आपको राम जन्मभूमि।
दोस्तों रात में देखिए किस प्रकार भव्य नज़ारा लग रहा है। इकतीस मई से चार जून दो हज़ार बाईस तक चल रहा है। ऊपर से मैं आपको व्यू दिखा रहा हूँ जो किस प्रकार ये मंदिर लग रहा है। और दक्षिण भारत के इस पे ये पहली बार मंदिर जगत गुरु राघवाचार्य जी द्वारा ये मंदिर बना गया है। जस्ट राम जन्मभूमि से तीन सौ मीटर की दूरी पे है। सुरक्षा काफ़ी ज़्यादा रहता है क्योंकि इसके जस्ट बगल में श्री राम जन्मभूमि। ऊपर से रात का व्यू कैसा लगता है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। द्रविड़ शैली दक्षिण भारत के तर्ज पे तीन साल में बनकर इस मंदिर को तैयार किया गया है और देश के हर कोने से इस मंदिर को देखने के लिए आए थे। मैंने बहुत कोशिश किया है कि आपको हर एंगल से इस पूरा मंदिर का दृश्य दिखाऊं। और इस सामने मंडप देख रहे हैं, ड्रोन से वीडियो कैमरा सबको शूट किया जा रहा है और इसके अंदर मंत्री जो मंत्र उच्चारण हो रहा है। और देख रहे हैं मंडप बना के जो किस प्रकार पाँच दिन का प्राण प्रतिष्ठान चल रहा है उस प्रकार देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा। और जगत गुरु को जो मिला है महंत, ये महाराज जी लोग सब कुछ मंत्र पढ़ रहे हैं। और अभी शाम का व्यू है, पूजा पाठ सब कुछ चल रहा। पाँच दिन का आयोजन था, कुछ कारणवश वीडियो लेट अपलोड हो रहा है। दोस्तों बहुत ही भव्य नज़ारा है। जब भी आप राम जन्मभूमि देखने जाए या अयोध्या जाए तो रामकोट अयोध्या जरूर जाए। वहाँ पे दक्षिण भारत के तर्ज पर ये मंदिर बनाया गया है। एक जून को माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसका उद्घाटन किया था। और मेरे पीछे देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा भीड़ आपको दिखाई देगा। और दक्षिण भारतीय हिंदू स्थापित कला के द्रविड़ शैली पर अयोध्या के रामकोट में रामलला देवस्थान मंदिर बनकर तैयार हो गया। श्री राम जन्मभूमि परिसर तीन सौ मीटर की दूरी पर रामनगरी की भव्यता को और दिव्यता प्रदान कर रामकोट की धार्मिक आभा को यह मंदिर चार चांद लगा रहे। उत्तर दोस्तों बाहर से जो लोग आए थे उनके खाने पीने की व्यवस्था महाराज जी द्वारा एक धर्मशाला में किया गया था। सुबह शाम तीन तीन टाइम नाश्ता भव्य।
ये थोड़ा मैं देखूं कैसे करते हैं।
आइए विराजिए नहीं,
नहीं आप भी जाइए।
आप विराजिए। हम संक्षेप में तो हम ऐसा है कि इन लोग,
ये तो आप एक बार ये जो अग्निहोत्री जी है ना, गोकर्णम जो लेकर अग्निहोत्र ले लिया उन्होंने,
हाँ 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 तो वहाँ पर तो साड़ी को बना करके घी में भिगो करके हवन करते, हाँ करते हैं वो लोग विस्तृत करते हैं।
उस उसको पूर्णाहुति कर दी।
जिसे अपने यहाँ पूर्णाहुति करते हैं तो नारियल लेकर के उसमें कलावा लपेटते हैं। कलावा तो वस्त्र का ही प्रतीक है, वस्त्राभाव रक्त तत्व समर्पयामि ऐसा हम कर्मकांड में बोलते भी हैं। तो लोग वो संक्षेप नहीं करते, कलावा खास कोई खास नहीं, पूजन सब वही है, षोडशोपचार आदि, बाकी सब विधान सब वही है, खाली कुछ मुद्राएं और न्यास उन लोगों में होते हैं। हाँ वही एक अभ्यास है। नारायण आया तो किए तो करने पर उसको बुलाए तो वो देवता प्रेत वो भी नहीं आया। धीरे धीरे उससे पूछो क्यों नहीं आया, तो तांत्रिक उससे पूछा जो।
तो अभी मैं रिपब्लिक भारत के जो अनुपम झा मैम है रिपोर्टर, उन्हीं के साथ मैं अभी मैं अयोध्या राम जन्मभूमि में है। दोस्तों एक जून दो हज़ार बाईस को जब माननीय मुख्यमंत्री इस मंदिर का उद्घाटन करने, ये प्रिया सिंह हुए जी न्यूज़ के एंकर है। अभी देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी आ गए हैं, सबको रोक दिया गया है। जो भी जिनका पच्चीस आदमी को ही मंदिर के अंदर जाने का अलाउ है। काफ़ी ज़्यादा टाइट सिक्योरिटी था। आप देख रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी आ गए हैं और ये जस्ट तीन सौ मीटर की दूरी पे राम जन्मभूमि का वो जो था वो सब करके वो आ गए हैं, उन्हीं का काफिला है। ये मुख्यमंत्री का काफिला एक जून दो हज़ार बाईस को, कुछ कारणवश मैं वीडियो लेट अपलोड कर रहा हूँ। काफ़ी भव्य नज़ारा था, आपको मैं इस वीडियो में देखा। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। जय श्री राम, जय माता। दोस्तों मेरे पीछे देख रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी का काफिला, काफ़ी ज़्यादा भीड़ आपको दिखाई देगा। टाइट से पच्चीस आदमी को ही अंदर जाने का निमंत्रण था और देख रहे हैं मुख्यमंत्री जी आ गए हैं।
मेरो अवध धाम ब्रह्मांड मुकुट मणि मंगलकारी है। मेरो अवध धाम ब्रह्मांड मुकुट मणि मंगलकारी है। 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 मेरो अवध।